हेलो दोस्तों, एक new isekai anime Tsuki ga Michibiku Isekai Douchuu के सीजन 2 के एपिसोड 18 के हिंदी एक्सप्लेनेशन में तुम्हारा स्वागत है। अगर तुम इस चैनल पे नए हो और तुमको एनिमे पसंद आती है तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को एक लाइक करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। एपिसोड की शुरुआत में जो लूट है वो तुम्हें से पूछता है कि तुम्हारे यंग मास्टर ने सोच लिया है क्या वो इस वर्ल्ड में इंटरफेयर करना चाहते हैं या नहीं। तो मैं कहती है जो मेरे मास्टर है वो काफ़ी पावरफुल बन चुके हैं, लेकिन उन्होंने अभी सोचा नहीं है इस वर्ल्ड में किस पोजीशन पे रहना चाहते हैं। उनकी पावर इतनी हो चुकी है कि अगर मैं उनसे फाइट करने की कोशिश करूँगी तो फिर मैं बस उनको बस स्क्रैच ही दे सकती हूँ। तभी लूट कहता है माकोतो इतना ताकतवर बन चुके इतने समय में। तभी लूट वहाँ से जाने लगता है और अपने आप से कहता है जो फ्यूचर में माकोतो और भी ताकतवर बनेगा और इतना ताकतवर बनेगा कि वो जो गॉडेस है इस वर्ल्ड की उसे भी ख़त्म कर सकता है। दूसरी तरफ स्टेडियम में देख पाते हैं जहाँ पे माकोतो का स्टूडेंट सभी रेस्ट कर रहे होते हैं। तभी माकोतो जो किंग था उससे मिलने के लिए जाता है कहता है जो मॉन्स्टर था उसको मेरे स्टूडेंट ने ख़त्म कर दिया है। तभी जो किंग था माकोतो का शुक्रिया अदा करता है और कहता है जो तुम्हारे स्टूडेंट की पावर है कमाल के है, मैं तुम्हारे स्टूडेंट को मेरे आर्मी में लेना चाहती हूँ। तो ये सुन के जो माकोतो कहता है ज़रूर क्यों नहीं। तभी प्रिंसेस माकोतो से कहता है मुझे तुमसे अकेले में कुछ बातें करनी है। ये सुन के माकोतो सोचता है उसी इंसिडेंट के बारे में। तभी माकोतो जो राजा था उससे कहता है राजा जी मुझे जो नॉर्मल सिटीज़न है उनको बचाने के लिए जाना होगा। लेकिन जो राजा था वो कहता है तुम्हारे पास तो काफ़ी पावर है, क्या तुम उस मॉन्स्टर को ख़त्म नहीं कर सकते? माकोतो कहते हैं अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं उनको ख़त्म भी कर दूंगा, फिक्र मत कीजिए। तभी राजा माकोतो को देख के कहता है तुम्हें देख के मुझे हमारे पहले हीरो की याद आती है। तभी राजा अपने बेटी से कहता है जो हॉपले के डोमेन में जितने भी ट्रूप्स है उनको तुम एक्टिव कर देना, क्योंकि हमें जो मॉन्स्टर उन्हें ख़त्म करना होगा। दूसरी तरफ जो माकोतो है अपने स्टूडेंट के पास आता है जहाँ पे जो मियो थी माकोतो को देख के उसके पास आता है कहते हैं यंग मास्टर आप सही तो है ना? माकोतो कहता है बिल्कुल सही हूँ। दूसरी तरफ जो शिकी था वो एबिलिया को हील कर रहा था और उसे पूरी तरीके से हील कर देता है। तभी माकोतो अपने स्टूडेंट से पूछते हैं तुम लोग सही तो हो ना? तभी जिन माकोतो से कहता है मास्टर हम बिल्कुल सही हैं, लेकिन मुझे इस बात का दुख है मैं जो मॉन्स्टर उसे ख़त्म नहीं कर पाया। माकोतो कहते हैं फिक्र मत करो, फ्यूचर में तुम्हें और भी मौके मिलेंगे ऐसे। तभी माकोतो अपने दोनों सर्वेंट शिकी और मियो से कह देता है तुम मेरे स्टूडेंट को लेकर सेफ जगह पे चले जाओ, मुझे जो सिटीज़न है उनको बचाने के लिए जाना होगा। तभी जो मियो कहते हैं ज़रूर क्यों नहीं मास्टर। दूसरी तरफ माकोतो जैसे ही टाउन में आता वो देख पाता है उसका जो मर्चेंट का शॉप था वो पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो चुका था। माकोतो रो देता है कहता है ये मेरे साथ ये क्यों हुआ। माकोतो कहता है मुझे इस शॉप को खोले हुए ज़्यादा समय भी नहीं हुआ, लेकिन ये शॉप इतनी जल्दी तबाह हो गया, लगता है मुझे एक दूसरी जगह पे एक न्यू शॉप को खोलना होगा। तभी माकोतो देख पाता है रेड लाइट डिस्ट्रिक्ट में जो काफ़ी मॉन्स्टर हमला कर रहे हैं, इसीलिए माकोतो वहाँ पे जाता है उन लोगों को बचाने के लिए। वो देख पाता है एक ऑक्टोपस मॉन्स्टर काफ़ी लड़के के ऊपर हमला कर रहा है और एक लड़की सभी लड़की को प्रोटेक्ट कर रही होती है। तभी माकोतो उन लोगों के पास आता है और कहता है तुम लोग सही तो हो ना। तभी जो लड़की एस्टेले थी वो कहती है कि हमने इस मॉन्स्टर को किसी तरीके से रोक के रखा है, और माकोतो से पूछती है तुम कौन हो। माकोतो कहता है मैं मैजिक एकेडमी का एक टीचर हूँ, मैंने देखा तुम लोगों के ऊपर मॉन्स्टर हमला किया है, इसीलिए मैं तुम लोगों की मदद के लिए आ चुका हूँ। तभी जो मॉन्स्टर तो हमला कर देता है, माकोतो अपने शील्ड की मदद से उनको प्रोटेक्ट करता है।
तभी माकोतो उनसे कहता है तुम यहाँ पे जितनी भी लड़की को देख पा रहे हो उनको सभी को लेके यहाँ से भाग जाओ। तभी स्टेला माकोतो से कहती है अपना ख्याल रखना। तभी वो वहाँ से चली जाती है सभी लड़कियों को लेके। तभी जो माकोतो के ऊपर जो मॉन्स्टर था अपने पावर से हमला करता है। माकोतो अपने बैरियर की मदद से अपने आप को प्रोटेक्ट करता है। तभी माकोतो अपने फायर एलिमेंट की मदद से उस मॉन्स्टर के ऊपर हमला करता है, जिसकी वजह से मॉन्स्टर था और दीवार तोड़ के दूसरी तरफ चला जाता है। तभी माकोतो देख पाता है जो मॉन्स्टर था अपने रीजनरेटिव एबिलिटी की मदद से अपने आप को हील कर रहा होता है। इसी वजह से जो माकोतो है अपने हैंड की मदद से उस मॉन्स्टर को वहीं पे ख़त्म कर देता है। बाहर से जो स्टेला थी इस को देख पाती है। तभी माकोतो उस हाउस से निकलता है जहाँ पे स्टेला उससे पूछती है तुमने तो कमाल कर दिया, लगता है जो मैजिक एकेडमी के टीचर है बहुत ही पावरफुल है। तभी माकोतो उन लोगों से पूछता है तुम लोग अब कहाँ पे जाओगे। तभी लड़कियाँ बताती है जो स्लम्स है वो बहुत ही सुरक्षित है, अभी हम वहाँ पे जाएंगे। माकोतो कहता है जो स्लम्स है वहाँ पे तो डेमी ह्यूमंस रहते हैं, जो डेमी ह्यूमंस है मुझे पहचानते हैं क्योंकि मैं उनके साथ बिजनेस करता हूँ, मैं असल में एक मर्चेंट हूँ। यह सुनकर जो स्टेला कहती है क्या तुम वही कुजोना ट्रेडिंग कंपनी से हो। माकोतो कहते हैं जो कुजोना ट्रेडिंग कंपनी है मैं उसका बॉस हूँ। ये सुन के स्टेला कहती है जो कुजोना ट्रेडिंग कंपनी है तो कमाल के ड्रिंक्स तैयार करते हैं, जो मेरी लड़कियां हैं उस कंपनी से काफ़ी सारे पोशन खरीदते हैं अपनी ब्यूटी के लिए, वो कमाल का कंपनी है। ये सुन के माकोतो कहता है अगर फ्यूचर में मौका मिला मैं तुम लोगों के साथ ज़रूर से बिजनेस करना चाहूँगी। तभी माकोतो से जो स्टेला थी अपना नाम बताते हैं और कहते हैं जो मेरा नेम है वो है स्टेला। तो माकोतो अपना पूरा नाम बताता है। दूसरी तरफ मियो और शिकी सभी स्टूडेंट को लेके एक सेफ जगह पे जा रहे होते हैं, जहाँ पे जो मियो थी वो शिकी से कहती है शिकी तुम इन सभी स्टूडेंट को लेके जाओ, मैं एक जगह पे जा रहा हूँ क्योंकि मुझे एक काम है। तभी जो शिकी था उन लोगों को लेकर चला जाता है। दूसरी तरफ जो मियो थी वो स्टेडियम के पास आती है, जहाँ पे जो मॉन्स्टर डीमन कोर था उसके पास वो आके कहती है मुझे पता है तुम अभी ज़िंदा हो। तभी जो मॉन्स्टर था इलूम गार्ड ऊपर से खड़ा हो जाता है कहता है डीमन से उन्होंने मुझे धोखा दिया है, उन्होंने मुझे ऐसा तैयार कर दिया, ऐसा मॉन्स्टर, मैं अब किसी से नहीं मिल सकता, मुझे अब ऐसे ही रहना होगा। लेकिन फ़िक्र मत करो, मैं जो गोतेत्सु है और लूरिया है उन दोनों का भी हमला नहीं करूँगा, मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन मुझे उन लोगों को प्रोटेक्ट करना है। अगर मैं एक आर्मन के अंदर चला जाऊँ तो फिर वो मुझे ज़रूर से पहचान नहीं पाएंगे, तो फिर मैं उनके साथ रह सकता हूँ। और मुझे जो हीरो हीबो की सामा है उन लोगों की मदद करनी इस कंट्री को प्रोटेक्ट करने में, अगर मैं उनका स्वॉर्ड नहीं बन सकता तो फिर शील्ड ज़रूर से बन सकता हूँ। तभी जो मियो थी अपने अटैक से इलूमगट के ऊपर हमला करती है और उससे कहती है तुम अब बच नहीं सकते। तभी इलूमगट कहता है तुम मेरे ऊपर हमला क्यों कर रहे हो, मैंने तो कह दिया मैं किसी के ऊपर हमला नहीं करूँगा। लेकिन मियो कहती है मैं बस यहाँ पे तुम्हें पनिश करने के लिए आई हूँ, क्योंकि तुमने मेरे यंग मास्टर को कभी परेशान किया है, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं कर सकता। मुझे अच्छा लगा तुम्हारे पास तुम्हारे ह्यूमन कॉन्शियसनेस है। तभी जो मियो थी अपने डार्क एलिमेंट से इलूमगाट के ऊपर हमला करती है और उसे दर्द देने लगता है और कहता है तुम इस दर्द के हकदार हो, तो फिर तैयार हो जाओ और भी दर्द के लिए। तभी मियो आखिर में उसे पूरी तरीके से ख़त्म कर देती है और वहाँ से निकल जाती है। दूसरी तरफ जो माकोतो है वो सभी के साथ वार के बारे में डिस्कस करने लगता है, जहाँ पे जो एरीज थी उससे कहती है मास्टर जो ह्यूमंस कम्युनिकेशन और डीमंस का द्वारा डिस्ट्रॉय हो चुकी है। तब शिकी कहता है यंग मास्टर हमें डीमंस का एक मैजिकल डिवाइस मिला है जो ह्यूमन ही कम्युनिकेशन को ख़त्म करता है। तभी जो माकोतो कहता है लगता है डीमंस ने इनको छुपाने के लिए काफ़ी मेहनत की है, हमें भी नहीं पता चला।
तभी शिकी कहते हैं मुझे माफ़ कर दिए, मेरी ही गलती है, मैंने इनको ढूंढने की कोशिश नहीं की। लेकिन तभी मियो कहती है यंग मास्टर हमारे कम्युनिकेशन में तो कोई भी दिक्कत नहीं आई। तभी तुम्हें कहती है क्योंकि जो हमारा कम्युनिकेशन है वो डीमंस की कम्युनिकेशन की तरह है, इसी वजह से हमारे कम्युनिकेशन में कुछ भी नहीं हुआ। माकोतो कहता है लगता है जो डीमंस है और ह्यूमन ही कम्युनिकेशन ख़त्म करना चाहते थे। तभी तुम्हें कहती है यंग मास्टर जो मैजिक एकेडमी के हेड मास्टर है उन्होंने एक न्यू आर्मी को तैयार किया इस डीमन से लड़ने के लिए, और दूसरे कंट्री के जो आर्मी है वो भी इस कंट्री में आएंगे इनकी मदद के लिए। हम उन लोगों को जो हमारा नेम है उसे छीन के नहीं लेके जाने दे सकते, हम दुनिया को बताना होगा हमने इस कंट्री की मदद की ना कि उन्होंने। तभी तुम्हें कहती है जो इस कंट्री के राजा जी है उन्होंने मेरी टेलीपोर्टेशन मैजिक के लिए मदद मांगी है। मैं उन लोगों को बता दी जो मेरा स्वॉर्ड है कुछ बार ही उन लोगों के टेलीपोर्टेशन में मदद कर सकता है, उसके बाद नहीं। तभी माकोतो कहता है जो स्वॉर्ड का ट्रिक था वो बहुत ही काम का था। तभी एक्वा कहती है यंग मास्टर हमारे रिपोर्ट के मुताबिक जो डीमंस है उन्होंने जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका मदद लिया है, जिसकी वजह से उन्होंने इतने सारे म्यूटेंट को तैयार कर पाए हैं। माकोतो सोचता है जो डीमंस है उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन की क्यों मदद लिया। अगली सुबह को जो माकोतो है वो बोलसान से मिलने के लिए जाता है, जहाँ पे माकोतो उससे पूछता है तुम सही तो हो ना। तभी बोलसान उसे बताते हैं बिल्कुल सही हूँ। माकोतो पूछता है कि किसी ह्यूमन ने तुम्हें परेशान तो नहीं किया। बाउल बताता है बिल्कुल नहीं। माकोतो उससे कहता है मुझे लगता है इस इंसिडेंट के बाद जो ह्यूमन्स है वो तुम लोगों के साथ जो रिलेशनशिप है बिल्कुल सही करने की कोशिश करेंगे। तभी बाउल कहता है अगर ऐसा होगा तो बहुत ही अच्छा होगा। दूसरी तरफ माकोतो वहाँ से निकलता है जहाँ पे उसके सामने एक्वा नेरिस आते हैं। माकोतो उन दोनों से कहता है तुम दोनों मिलकर इस कंट्री में जितने भी डीमंस हैं उनको ख़त्म करना। तभी वो दोनों से चले जाते हैं। दूसरी तरफ माकोतो जो स्टेला था उससे मिलता है। स्टेला को देख के माकोतो कहता है लगता है तुम बिल्कुल सही सलामत हो। स्टेला कहता है बिल्कुल। माकोतो उससे पूछता है जो सलाम है बिल्कुल सही तो है ना। तब स्टेला बताती थी बिल्कुल सही है। दूसरी तरफ जो माकोतो है वहाँ से निकल के मैजिक एकेडमी के हेडमास्टर से मिलने के लिए आता है। जो हेडमास्टर था उसे बताता है जो इस कंट्री के दोनों सिटी डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, जो डीमंस ने पूरी तरीके से कंट्रोल कर लिया, तुम क्या कर रहे हो। लेकिन माकोतो सोचता है मैं तो बस एक टेम्पररी टीचर हूँ, मैं कितनी मदद करूँगा। तभी वहाँ पे जो princess Lily and princess Sairisu आते हैं और वो दोनों हेडमास्टर से कहते हैं आप माकोतो के ऊपर इतना चिल्लाइए मत, जो माकोतो है उसके पास ही पावर है डीमंस से ख़त्म करने के लिए, इसीलिए हमको उसको ज़रूरत है। तभी वो दोनों हेडमास्टर से कहते हैं कि हम माकोतो को ले सकते हैं डीमंस को ख़त्म करने के लिए। जो हेडमास्टर इस बात से मान जाता है। तभी हेडमास्टर माकोतो से कहता है तुम्हें जो नॉर्दर्न सिटी में डीमंस उन्हें ख़त्म करना होगा, ज़रूरत पड़े तुम तुम्हारे ट्रेडिंग कंपनी और अपने स्टूडेंट का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तभी वहाँ से निकल जाता है। तभी माकोतो प्रिंसेस लिली और प्रिंसेस साइरुसु की मैं शुक्रिया अदा करता है और कहता है तुम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो प्रिंसेस लिली माकोतो से कहती है तुम फिक्र मत करो, तुम अकेले डीमंस के साथ नहीं लड़ने वाले हो, जो हमारे कंट्री का जो हीरो है वो भी तुम्हारी मदद करेगा। ये सुन के माकोतो सोचता है जैसे कि तुमने कहा था जो दूसरे कंट्री है उन्होंने अपनी आर्मी को भेजना शुरू कर दिया है, मुझे भी कुछ करना होगा।
तभी जो प्रिंसेस लिली कहती है कई सब खत्म होने के बाद क्या हम दोनों बातें कर सकते हैं। माकोतो इस बात से मान जाता है। तभी प्रिंसेस लिली कहते हैं तो फिर ये डिसाइड हो गया। माकोतो सोचता है लगता है मुझे नॉर्दर्न सिटी में जो डीमंस है उन्हें ख़त्म करना होगा, लेकिन इसकी वजह से जो कुजुहोना ट्रेडिंग कंपनी है उसका एक बहुत ही अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा सिटीज़न के ऊपर, जिसकी वजह से जो कुजुहोना ट्रेडिंग कंपनी है और भी फेमस हो जाएगा, जिसकी वजह से हमें फ्यूचर में कोई भी खतरा नहीं होगा। अगर वो फ्यूचर में कुछ करने की कोशिश भी करेंगे जो इस कंट्री के राजा जी है वो हमारी ज़रूर से मदद करेंगे उस वक्त, क्योंकि हमने इस वक्त उन लोगों के जो किंगडम है उनको बचाया है। अगर तुम्हें एनीमे पसंद आई है तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को एक लाइक कर दो और कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। और इसके पहले के और बाद के एपिसोड्स के लिए चैनल के प्लेलिस्ट को ज़रूर से एक बार चेक कर लेना और चैनल कमेंट को ज़रूर से फॉलो करते रहना।